अब सार्य नू सात्ष्रियाकाल स्वागत्यत्व डावसंदीप सिंग्लासिज देवेच आज दीस वीडियो देवेच आपां पीयस्टेट दे जड़ा एक्जाम होन जा रहे हैं ठीक है आप पंजाबी दे टॉपिक दे गल करें जे देवेच आप आज दीस वीडियो इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि जड़ा सानु पता है किसी तुसी जी में कि मैं प्रीविस येर दे कई कोश्टन्स में मैं उन्हों दी वीडियो में अप्लोड कीते तो तुस्वादे वेचे देख्या होएगा कि जड़ा सानु स्टार्टिंग दे वेचे एक कवीता दा जड़ा पैरा यो जिरूर होंदा है ठीक है जी और कवीता दे पैरे वेचे सानु कई वार अलंगकार ठीक है जी और रास दे बारे कई कोश्टन्स होदे पिच्छों पुछे जान देने ठीक है जी सो ए वीडियो दे तुसी अखीर तक बढ़ने रहे हो ते मिन उमीर तुसी बढ़ने में रहूंगे ते मैं ज़कीन दवाना है कि तानु जड़ी अलंगकार और रास है कदी भी ने पूल अंगे दुबारा ठीक है एज जड़ी पीडियाफ है ओवी मैं डिस्क्रिप्शन दे विच मैं अपलोड कार दांगा ठीक है तुस्यों तो दुबारा एक और द है तानु मेरी गरंटी है कि तानु कदी भी जड़ी अलंगकार है और दुबारा अलंगकार और रास से कदी भी ने पूल रहेंगे तो आप वीडियो दी शुरुवात कर दिया जो भी चैनल ते नवे आये नो चैनल नू सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर करें तो आप इसी खुद आपने आपनों शिंगार दी है एक औरत है एक औरत खूपसूरत है और जदो आपने आपने आपनों शिंगार दी है गैने पहुंदी है तान वो होर खूपसूरत लगे जरूंदी है ठीक है इसी तरह लंकार है लंकार देखो कवीता दे गैने है जदो कवी जड मह सकता रहन लए वे सिक्षोब्सूरती लाने कभी है वा बहुत कोछ करता है ठीक है ऑना नोह की क्या जानदा है जि अलंकार अलंकार देखा ऑन ऌह जि गेङिए ओ आरत अलंकार और अखीर देवे जानन दाए जी शबदार्थ एक किसम है जदो कोई कवी जड़ा है जड़ा है कवितादी रचना करता है ति क्वीता दे रचना करता है सो ओ अ दे वेचे वो कई शब्द अध अधंध्यायदे योज़ करता है जेदे लालों कवीता की्था दे ध्यांध्याि और वद्रिजान्दी ति कि हमांध्याल ही धे मतलत JU59 मतलति हो शब्दाम अलंकार होंदा कि जद कविता विच एको जहे समान वरना खरा जाँ शब्दा दा वार वार दाराओ इस तरह होवे कि उस विच संगीत कले वजन ते तोल पैदा होवे अनुपरास अलंकार किया जान दा है जिमें उदारंदे तो उरते फिर रूप सरूप अनूप दिसे फिर जिन्द दिवानी चली चली ठीक है जी इस दा एक लाई पैदा हो एक पैदा में एक रसी और इस दो से बोल लिए फिर रूप हनूप दिसे फिर जिंद दिवानी चाली चायव सभी ज में प्रीक्रेवदें जोड़ा तेऊंड व्रीक्तिन अर्जी नप्रास लंगार ठीकर जीए सो जड़ा दूसरा ओसी यमक यमक दार्थ है जोड़ा कि जञ़ाद इको जै शब्द वार वार ओंदिहान उननों की कहना दने यमक लंखार जिम पांत पांत बन बन अफगाँ देखो पांत पांत जड़ा देखो सेम अखर है दो दो बार आ गया ना जोड़े दे विच सो जोड़ी एद्धा वर्ड यूज केते ज़ाने किसे कविताच ओ यमक अलंकार जड़े हो उननु आख्या जानदा है जो देखो उस तो गे आ जानदा जी अर्थ लंकार यह जड़ा सब तो इंपोर्टेंट है यह नों तुसी त्यान देना लिकाओर समझेओ अर्थ लंकार होंदा जी जेदे विच अर्थां दा जड़ा है सोज पैदा गिता जानदा है कवी दे जरियो जड़कवी अर्थां देवे चड़ियो सहचता लेके होंदा है ठीक है अर्थां देवे चड़ियो खूबसूर्ती लेके होंदा है ठीक है जी वो अर्थ लंकार हम देया एदे वेच जी उपमा रूपग द्रिष्टांत अत कथनिया लंकार हम ठीक है जी तो अपा पहला ठीकें जी सोदेखो उपमा पंजाबी वेच उपमा दा आमर्थ जस कीर्थी पशंसा कर दिया ठीकें सो अलंकारा दे इस परसंग वेचा उपमा तो ई सदारन अर्थ नहीं लेया जान्दा ठीक है जी उन्ट देखो इदे वेच दुस्य बस इना समझने है कि उपमा दा अर्थ होंदा है परसंसा करनी किसी दी कीर्थी करनी किसी दा जस गायन करना ठीक है तो देखो इदे वेच जड़े उपमा लंकार दे वेच चार तात जड़े जड़ पूरी हों तेने ओखेड़े केड़े टाता ने आप वेस एदे बीच देखांगे देखो लेड़ा पहला ताता है ओव है जी उपमे ठीक है और देखो उपमे की हंदाया कि ओचीज जिस दी उपमा किती जावे या जिस दी खातर किसे होर वस्तू दे नाल तुलना किती जावे ठीक है ओचीज जिस दी उपमा किती जावे देखो मालों एथे कोई एक आदमी है मैं उदी की करनी है जी मैं उदी प्रशंसा करनी है उन्हें मैं इस आदमी दी प्रशंसा करनी है न सो एक ही हो जाएगा ए हो जाएगा उप में तीक है उन देखो उपमान की होंदा है कि ओ वस्तु जिस नाल उपमा दिकाई जावे उन मैं इस आदमी दी उपमा करनी है उन उपमे कहने है पर मैं किसे होर एक वस्तु दी जड़ी है उस सहाइता लेकर इस दी उपमा करनी है कि पत्वाधんな सिर्व a Mangella के उन् PlayStation में बहुत स्यपटाउं हैं निदार जा बालब हैं मैं व्मीटाश्र युद्धा से युद्धि पाल जाएगा इस्यूं उप मान मतलब ओ वस्तु जिस नाल उपमा दिखाई जावे किसे दी ओ उपमान होंदाया उप में होंदाया कि जिस दी उपमा किती जन्दिया जे में ए आदमी उप में हो गया और इस दी बहादर दी तोलना मैं शेर दे नाल किती ताओ कि हो गया जी उपमान खीक है जी उमीद है एना तानों जरूर क्लियर हो जाएगा अग्येचा के एक्जामपल दी जरीतानों पूरा क्लियर हो जाएगा तो देखो इदी वेच तीसरा जड़ा ताता आंदा है वो केड़ा आंदा है जी सांजा गुण उन देखो ओ गुण जो दोना वीचिक को जया सांजा होए ठेक है देखो उनों आदमे वी जड़ा बहादर सी शेर भी बहादर है सांजा गुण हो गया ना दोना देवेच उन वसी की कहा दानिया जी सांजा गुण वाचक शबद की उनदा है कि जिमे वर्गा वांगू तरा जो ओ शबद जो इस उपामा जा तुलना नू परगट करे ठेक है उन अपका की कहा दानिया जी वाचक शबद उन देखो उदा आरंतो ता नू जड़ा पूरा कलीर हो जड़ा है उन देखो लिखे है जी उसदा मुखडा चांद वर्गा सोना है उन तुसी देशो एदे विचे चार जड़े ने उसी तोड़ी है जी इस वाचनू एदे विचे चार चीज जाने देखो पहला चीज एदे विच की है जी मुखडा दूसरा की है जी चांद तीसरा की है जी सोना ठेक है और अखीरला की है जी वर्गा उन तुसी देखो उन इदे विचे क्याए जी उस दा मुखडा चंद वर्गा सोना है उन मुखडा मालोगे से और दा है हुण मुखड़ा है असी उस दे मुखड़े दी प्रसंसा कर रहे हैं तो एक ही हो गया जी उप में मतलब जी दी असी परसंसा करनी है मुखड़े दी उन्हें चांद की है चांद दे नाल असी कंपेर करना नी चांद दे नाल असी कंपेर करके असी उस दे मुखड़े दी जड़ी है उपमा करनी है मतलब चांद दी सहाइता दे नाल सो चांद की हो गया जी उपमान उन सोना देखो की है सोना सांजा गुण है देखो उसना मुखड़ा भी सोना है और चांद भी सोना है ठीक है जी उसना मुखड़ा भी सोना है और चांद भी सोना है सो एक ही हो गया, दोना दा सोना हुना, दोना दा संजा गुने है सो वाचक शबद की हो गया, वाचक मतलब वर्गा जो उपमा और उपमेन उजड़ा प्रकट का रहे है कि उस दा मुकड़ा चांद वर्गा सोना है ठीक है जी? सो बहुत उसी याद रखना है जदो सी किसे दी उस्तत करनी हां वो उप में हुन धाया और जिससे नाड उसके होर वस्तो दी सहाइता दे उसे पमा करनी हां वों हती है उप मान ठीक है जोलोरष को हुद करना हरे है जोलाः इस विछ दो चीजां तोलना करके एक सञस्जा गुण इस तरह दसियाा जान्दा है कि छीज़ां वेचे फरक मिट जान्दा है और दोह अधी एक मिकता ते एक रूपता अजान दी ऐे बिद framework अरूपमा इन गूई है बसे दिए वीचे फरक एदा है तो दोनदे तुलणां एदधा कीती जाधी है कि उन्हां दोन दे मीचश्च ड ़ड़ा फरक है व मिट जानदा है उनना दे वेच एक रूप ता पैदा हो जानदी है जिमें उदारन बिरहों दा एक खरल बलोरी जिन्दड़ी दा सा सुर्मा पीठा रोज रात नू अंबर आके मंग दा एक सलाई वे ठीक है? उनने दे को दे वेच जिन्दड़ी और सुर्मा इननू इक को ही मानले आ मतलों इक को रूप होगे ठीक है जि बिरहों दा एक खरल बलोरी इनननो इक मानले आ ओगया ठीक है जि इस तो गिए आजएंदे जि द्रिश्टांत अलंकार ठीक है जि द्रिष्टांत लंकार देखो केड़े हुंदे जी द्रिष्टांत दा उदारण दा अर्थ उदारण मिसाल नमुना दी हन ठीक है जी कवी अपनी कविता वेच जिस किसे विशे दा वर्ण कर रहा हुंदा है उसनों समझाओंड़े हो आम जीवन आम जीवन दे प्रकृति विचों कोई अजेही उदारण जड़ा है माफ करन लेथे प्रकृति दे स्पैलिंग अलत ने ठीक है जी विचों कोई अजेही उदारण चून के उसने बराबर राखतेंदा है जिस विच अते वर्चन वर्णन किते जारए विचे विच सांजे गुण हुन दे है द्रिष्टांत लंकार विच इक गल कहके दूजी गल उसते उदारण दे रूप वेचाखी जान दी है ठीक है जी सु द्रिष्टांत मतलब कि जेही उदारण चून के उसते बराबर राख दिन दे दिन दा है जिस विच वर्ण किते जारए विचे विचे सांजे गुण हुन दे है ठीक है मतलब एक गल कहा कि दूजी गल उदे उदारण दे रूप विच पेश किती जान दी जी में से उदारण दे का दिया देको कबीर जी कह रहा है कि कबीर मानुख जनम दूलब है ना होत ना बारंबार जियों बन वल पाके पुएं फिरें पुएं गिरें बहर ना लागे डार ठीक है कबीर जी कह रहा है केंदे कि लड़े मुनुखी जनमा ए बड़ा दूलब है ठीक है ये बार बार नहीं मिलता एक किसमत दे नाड मिलता है ये उसे तरह है कि जिमे बन वल पाके पुएंग गिरे जिमे किसे एक दरख तो अगर कोई कफालर डिगे जेते हो फालर दुबारा टानी नों नहीं जुड सकता ठीक है तो कवीर जी ने मानुक जनम दुलब है ना हो तो बारं बार एक गल कह के जड़ी तूसरी गल है ये उदारंदे तोरते हुनने उसे नाड कई है ठीक है उदारंदे रूप देवे चाकी है सुचतो गया आज अन्दे जी अत कथनी अत कथनी की हुन दे जी इस ता जड़ा अत कथनी ता जड़ा अर्थ है अत अत कथनी दो हिस्से हैं इस ता अर्थ है किसे गलनू वदा चड़ा के जड़ा के जड़ा के बियान करना मतलग किसे चीन वदा आचड आके जड़ाया हो करना ठीक है जी मतलग छोटी जे गालनू वदा आचड आके देवेच कीता जान दाया जी में देवेच उदा आरण देखिए जे तू गाल वेच फुला दा हार पाया तेरे लाकनू पै कडवल मुई है जे तू हत्था ते पैरा नू लाई में दी पार नाल तो सक्कीना हल मुई है ठीक है जी देखो गालनू वदा आचड आके क्या होया है जो एक वेच अंदर जी अत्कतनी सो इदे वेची का अखीर रिड़ा ताइप आंदी हो यांदी है शब्दार था लंकार इसदे वेच शब्दा ते अर्था दो आम फिची सेऽ पैदा किती जंदी जेनु आपना शब्दार था लंकार अपन machen केस दिनिया ठीक है ज aktiv या जीको अि अलिन आए संग के अजिकर slash management oil कि स्धों के साधी हुन रास आगे ने सो रासते उस्ते पेल अपपा उस्ते बारे गाल करांगे देखो रासता अर्थ है अनांद रासता जड़ा अर्थ है वो अनांद असी कोई गीत सुन देयां असी म्यूजिक ज़ाद सुन देयां ता सानू दे विचो की मिलदा है सनो दे बिचो रास मिलदा है सनो अनांदा अन्दा है उन्हों सुनके ठीक है उसे नोसे की कहता नहीं है रास सो जड़ा रासदा जड़ा मोड़ी है ठीक है सुरी ते दा आएगा रासदा मोड़ी हो पारती काव शास्तर नुसार परत मुनी है जड़ यह रास दी जड़ी है उधी कहलों से काड़ कड्डी ज़्जा सब तो पहली बार उसने यह वाला संकल्ब से रासम ऑधी बारी जड़ा हैं जानूकरवाया उट रासम जड़ाई नौ तरन्हां था है से जड़ा नौ तरन्हां है पहला रासजी सिंगार सीप Tomorrow इस फ्रह प्रविक प्रहस Sanskrit वह प्रीत है नौिछ फ्रहस थीके जड़ा हास ťे वेढ़ा पाव निखळा है हेसा हम निकळ penis हासा हम जी उस्तो गया जन्द जी करूना रस करूना रस देविच की होंदा है जी शौक और तरस तरस तापाव होंदा है ठीक है जी उस्तो गया जन्द जी रौदर रौदर देविच करोद गुसा बीर रस देविच उत्शा होंदा है प्यानक रस देविच पै या डर होंदा है अद पर अध्तस दे विच क्रना या नफरत ता रस जढा है पाफ जढा है उन्में निकल दाए अखीर देविच चांत रस ते विच वेराग धा डढ़ रस जढ़ा है नू पाफ है उर। जो जाडरा कंगा डाएं ठीक है एक नहीं अदो या बाहराओं टाहिए एक फूंद स्यख वांधे कर ले जसे ऑर सब्याएं राजा केंडे रशन किया जरन में सो उदा अंसर करisis चिचेघिक है ऊते उदा अरण गरसी देखियां देखिये ता नी अज कोई आया सा डेवेडे तकण चन सूरज टुक चुक नेडे लसे नी उदा मत्था तारेयां वंगों आया नी खोरे अंबर कुम कुम केडे ठीक है देखोई देवीची कि प्रीत और प्यार दा जड़ा पाव है अज कोई आया सा डेवेडे तकण चन सूरज टुक चुक नेडे लसे नी उदा मत्था तारेयां वंगों आया नी खोरे अंबर कुम कुम केडे ठीक है जी तो अगला है जी रास हास रस एदेवीची कोई देखोई दा पाव है देवीची कियां दा है हास हो तारेया ठीक है अज की उस सी हास हर रहा है मतलब कि उस कवीची पाविच वीची जड़ा या हास से वाला जड़ा रास से वह पैदा हो रही ठीक है जी ऐदे वीची दिडेकोई दा आरम देख दियां पंज साते जिबा लवाईयां बापु ने बनेयान नु सोने दे अमरीकन बिस्कुट पाकिस्तानों ले आउनू कल बापू बन्यान मंगी ता बेबे हस के बोली ओ बन्यान ता काका पाके तुर गयां इम्तिहानू ठीक है जी देखोए देवेचे के थोड़ा हासा डिठा जाए जड़ा है जड़ा निकल गए बाहर आ रहा है रस ठीक है जी इनों आपके रहा है टाला आउनू कविताश्या पाढ़के अगर सानों कोई तरस आन्दा है सज एंदर कोई हमदर दी दी पाव ना जड़ी पैदा हुंती है ताहों केड़ा रास वंदा है जी करूना रास सेदिव दारन देख देया देखो तिरी कबर ते आईया नेक बखता अपने दुखां दे मुड़े अपने दुखां दे अटेरने लई दिवा परण लई बुकदा खून परके पला रुख्याँ वाला दा फेर ने लई आप चड़ेओं जनाजे तेहाई मेनू जियून मरंदे विच अड़ा गयाए मौत नाल निका तू कर बैठा सानू गम दा लड़ फड़ा गयाए अगला याजी रास रौदर रास रौदर मतलब भंदे जी गुसा उन देखो याजी लाइना पड़ा के साड़ इंदर इक गुसा यदा पाव जड़ा होसा नू पता लगएगा की रास जड़ा निकल रहे है ठीक है जी देखो चंड चितारी काल का मन बाला रोस बड़ाएक है निकली मत्था फोड़ के जण फते निसान बजाएक है ठीक है जी फते मतलब जित गे गुसे दा पाव जड़े देवेट सानू चंड चितारी काली का एदेविचो सनू जड़ा पता लगए ठीक है जी अगे भी सिगा जी जिमें दाल बिच के राकत्या मर मी तुर्या गुण नाएक है पकड पचाडे राक्षा दल देंता अंदर जाएक है बह किसी पकड पिछाडियन रण अंदर चूम रचाएक है रण काली गुसा खाएक है ठीक है देखो साड़े अंदर एक गुस्से दा पावसानू पता लग रहे है कविता पढ़के ठीक है जी एक तो अग्या जी बीर रस इस दर एड़ा स्थाई पावे होई जी उत्षा जोश इजदा ता जड़ो लुकी जदो प्राणे टाइम देवेचे मैदा लडाईयां ह उदेवेचे बीर रस दियां कभी तामा जड़ियां है गाईयां जांदियां सी तांगी जड़े लोग सैनी खंदे सिमना दे अंदर एक जोश उत्षा पैदा होवे जिमें के देवेचे सी पढ़ सकते है चंडे निकले कूच दा हुकम होया चड़े सूर में सिंग दलेर मिय चड़े पुत सरदारां दे छैल बंगे जी में बेलें निकल दे शेर मियां देखो एक जोश साड़ इंदर जड़ा पैदा होवेगा देखो कि में काली रात अंदेर दे गिरन गोले काली रात अंदेर ते गिरन गोले जैसे चड़ दे तीर कमान लोको बिजली बदला थी कड़ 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 पैंदी कंब जाव दे जिमी असमान लोको मारे सीत ने शेर लंगूर हा थी तड़फन विच पए बिया बान लोको ठीका जी देखो एदे वीची का डर दी पावना जड़ी है ओहो लड़ी ये पैदा हुंदी ये ठीका जी स्थाई पाव ये डर स्थाई पाव ये डर स्थाई रास केड़ ये प्यानक रास मिजदी केते मग्ज खोपत विचो वैर्या गया तुट मठका दहीं है वया किते तोण विचो फुहारा फुटे किते मग्ज दी खोपडी पै तुटे अकाली है सिंग नाद कर गजिया पठान जा दल देहल के लर जेया ठीका जी देखो एदे विचो नो की का जी मग्ज खोपत वेच वै गया ठीका खोपडी मतलब कि खपडी अगे की लिखया है किते तोण विचो फुहारा फुटे उधी तोण बाड दोग विचो खूण दीया जीडिया फुहारा निकल रही है किते मक्स दी जड़ी खोपडी या पै तुटे सो एक क्रिणा जड़ी है इदे विचो क्रिणा दा पाव जड़ा पैदा हो रहे है कि हर पासे लव हुई लव है किसे दी तोण दे विचो खूण निकल रहे है किसे दी खोपडी तुट गई है ठीक है जी सो जड़ी क्रिणा दी नफरदी पाव ने हो विपत्तस रस्ते वे चाओं दी है इस तो अगे जी हो रास है ओ है अदबुत रास एदा जड़ा स्थाई पाव किया जी अस चर्जता है रानी उन जदो असी कविता को एदा दे उन्दे उन्हों देखे असी हैरान होने है तर लावयाग पांचो लरके जारे हैं राम लिवलाग मतला असी कई बारे जड़ी कविता नों सी पढ़के हैरान होने अस्चर्जता सा देंदर पैदा होवेगी ओ केड़ा होवेगा जी ओ होवेगा अदबुत रास असी कोई अदबुत कोई चीज दरिश देख लेया असी कविता दे जरीए तब वो खेड़ा होवेगा जी अदबुत रास अग्गे खीर ला रास है जी शान्त रास एव एदा ड़ा पावेगा जी विराग शान्ती अमरित वेला साचना वडेयाई वीचार करमियावे गपड़ा नद्री मोक द yolk यानिए सब आपे सचियार करमियावे कपड़ा नद्री मोक दुआर जोतो राब साढ़ेते करम करेगा ठीक है, सनु उदो भी जड़े मोख दवार सनु मिलनगे ठीक है, नानक के वे जानिये सब आपे सच्यार जड़े नानक कहरे निंगु नानक देव जी की जड़े रब्दा नाम है, ओही सच्चा है मतली के शांती आ जांदी है सडे सुभादे वेच कोई कविता पड़े के ठीक है तो इत्थे ही वीडियो दी जिस मापती है मैंनों उमीद है तो उसी वीडियो दे खीर तक बढ़े रहे होंगे और ता उनों वीडियो पसांदाई होवेगी वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट सी जी में मैं स्टार्टिंग चीकिया थी दे वीचों कोश्चन जड़े हर वरी आंदे ने तो उसी वीडियो दे खीर तक बढ़े रहे तो जड़ी इस दी पीडियो जड़ी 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 ज़रूर देखनी पावेगी उस्तो बात आनों सिरफ एक बार जड़ा है पीडियेफ पढ़न दी लोड पहनी है ता तानों कदे भी द्वार पुल रणके नहीं यह मैं गरंटी रहन दा हां ठीक है जी ते पर तानों एक गरंटी यह लेनी पावेगी तानों वीडियो देखनी पावेगी ठीक है जी उस तो बात आनों सिरफ एक बार ही रीड करना प श्रीयकार